हेलो बॉयज़ एंड गर्ल्स, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे। आपके एग्जामिनेशन की स्टडी भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। और भी अच्छे तरीके से स्टडी करने के लिए मैं चाहूँगा कि आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट वाले ऑप्शन में विजिट करके आप अपने पसंदीदा जो भी आपके पेपर्स आप देने वाले हैं, ठीक है, जैसे कि फर्स्ट ईयर के बच्चे आई बी ओ वन से लेकर के आई बी ओ सिक्स तक के पेपर और सेकेंड ईयर के बच्चे एम सी ओ वन से लेकर के एम सी ओ सेवन तक के पेपर की हर एक पेपर की प्लेलिस्ट, इंडिविजुअल प्लेलिस्ट आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। आप प्लेलिस्ट में विजिट कीजिए, वहाँ पे ढेर सारी वीडियोस आपको मिलेंगी जिनको देख करके आप आसानी से एग्जामिनेशन में मोर देन सेवेंटी परसेंट आप एग्जामिनेशन में मार्क्स ला सकते हो। ठीक है, तो ये तो बात होगी एग्जामिनेशन की। आज हमारा जो वीडियो है, जो मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से, वो ये है कि थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी तक आपका डेट बढ़ा दिया गया है। जिन लोगों ने एडमिशन अभी तक नहीं कराया है सेकेंड ईयर में, बीकॉम के बच्चे थर्ड ईयर में भी मैं कहना चाहूँगा, और एमकॉम के बच्चे जो फर्स्ट ईयर में हैं, जिन्होंने अपना एडमिशन जनवरी 2020 में कराया था, उनका एक साल दिसंबर 2020 में कंप्लीट हो चुका है। मतलब आप सेकेंड ईयर में एडमिशन कराने के लिए एलिजिबल हो, तो आप एडमिशन फटाक से करवा लो, ज़्यादा समय मत लगाओ। Thirty first of January last date है। आप ये मत सोचो कि आप एग्जामिनेशन पहले दोगे, एग्जामिनेशन में पास करोगे तो फिर आपको सेकेंड ईयर में एडमिशन कराना है, ऐसा नहीं होता। एक साल जैसे ही आपका कंप्लीट हो गया, आप फर्स्ट ईयर के एग्जामिनेशन के लिए एलिजिबल हो गए, आप फॉर्म फिलअप कीजिए, एग्जाम दीजिए, लेकिन साथ ही साथ सेकेंड ईयर में भी एडमिशन आपको करा लेना इंपॉर्टेंट है, ताकि आप अगले साल दिसंबर 2021 में इसी वक्त आप एग्ज़ाम दे पाएँ। अगर आप अभी एडमिशन नहीं कराते हैं, इसका मतलब आप जून 2020, जून 2021 में आप एडमिशन करा पाओगे। अगर आप तब एडमिशन कराओगे तो फिर आपका एक साल पूरा होगा जून 2022 में, तो फिर आपको एग्ज़ाम जो है जून 2022 में देना होगा, मतलब छः महीने आपके बढ़ जाएंगे। इसलिए बिना समय बर्बाद किए जल्दी से जाओ, और मैं आपको स्क्रीन पे दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे एक लिंक दिया हुआ है, re re registration for January 2021 session extended up to thirty first January 2021, date extend करके थर्टी फर्स्ट जनवरी 2021 कर दिया गया है। ठीक है, आप देख पा रहे, पा रहे हो स्क्रीन पे। बहुत ही आसान सा प्रोसेस है इसको री रजिस्ट्रेशन करना। सबसे पहले आपको यहाँ पे जो गाइडलाइंस है वो आपको पढ़ पढ़ लिया आपने, उसको उसके लिए आपको एक चेकलिस्ट दिया गया है, उसको टिक करना है। उसके बाद फिर प्रोसीड फॉर री रजिस्ट्रेशन की तरफ आगे बढ़ना है। वहाँ पे आपसे यूज़र आईडी और आपका पासवर्ड जो है पूछा जाएगा, वो आपने डेफिनेटली क्रिएट करा होगा, तो आपको वो डाल करके जो है आपको लॉगिन कर लेना है। और जैसे ही आप लॉगिन करोगे आपको वहाँ पे एडमिशन के लिए आपसे पूछेगा और फिर आपको एडमिशन अपना कर लेना है। जैसे ही आपका एडमिशन हो जाएगा, आपका स्टेटस शो कर देगा कि आपने सेकंड ईयर में एडमिशन करा लिया है। आपको एक कंट्रोल नंबर भी मिलेगा जिस जिसका जिस रेफरेंस का आप इस्तेमाल करके आप स्टेटस को चेक कर पाओगे। ठीक है, तो ये बहुत ही आसान सा तरीका है। मैं चाहूँगा सारे के सारे बच्चों को जिन्होंने अभी अभी तक एडमिशन नहीं कराया है किसी कारण से, उनके पास पैसे नहीं थे या फिर कोई भी एक रीज़न हो सकता है, सपोज आप भूल गए या फिर आपको पता ही नहीं था, तो आप लेट मत करो। थर्टी फर्स्ट ऑफ जनवरी से पहले किसी तरीके से आप एडमिशन करा लो, ताकि आपका समय जो है छः महीना जो है आपका बर्बाद ना हो। और इसी इसी टाइम पर तकरीबन दिसंबर जैन के महीने में ही नेक्स्ट ईयर जब आपका एग्ज़ाम होगा सेकेंड ईयर का, तो फिर आप एग्ज़ाम को दे पाओगे। ठीक है, तो ये हमारा पूरा लेक्चर था।
इसके अलावा मैं कुछ चीज़ें और बताना चाहूँगा कि मैं कुछ दिनों बाद एक वीडियो बनाऊँगा जहाँ पे मैं एडमिट कार्ड से रिलेटेड चीज़ सारी चीज़ें बताऊँगा कि एडमिट कार्ड आपको कैसे डाउनलोड करनी है, साथ ही साथ एग्जामिनेशन में किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है जब आप एग्जामिनेशन देने के लिए जा रहे हो, इन सारी चीज़ों के बारे में मैं आपको डिस्कस करूँगा अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखो, अगले वीडियो में मिलते हैं, बाय।